चैत्र नवरात्रि का प्रथम दिवस Maa Shailputri. यह पहला स्वरूप है। इसका रहस्य समझने के लिए शिव सती प्रसंग पर ध्यान देना होगा। सती दक्ष की पुत्री हैं। दक्ष अर्थात अपने कार्य में निपुण व्यक्ति। बहुधा निपुणों को अपनी विशेषज्ञता का अहंकार हो जाता है। उस स्थिति में वे जनकल्याण के शिव तत्व की उपेक्षा करके भी अपने आप को प्रतिष्ठित करना चाहते हैं। प्रजापति बनने पर दक्ष ने यही किया, शिव की अवमानना करने लगे। सती शिव की अर्धांगिनी है, किंतु वे स्वयं को दक्ष की निपुण एवं अधिकार प्राप्त व्यक्ति की बेटी मानती हैं। ऐसी आंतरिक मान्यता के कारण वे शिव की अर्धांगिनी पूरक होने का तथ्य भूलने लगती हैं। शिव के बार बार सावधान करने पर भी मानती नहीं। यही मान्यता उनके दुख और पतन का कारण बन जाती है। शिव से विमुख होने के प्रायश्चित स्वरूप वे शरीर छोड़ देती हैं, अपनी भूल समझती हैं और फिर हिमाचल की पुत्री के रूप में आती हैं। हिम शांति और पर्वत स्थिरता का प्रतीक होता है। बुद्धि यदि चतुर व्यक्ति की है तो वह कुचक्रों में फंस जाती है। यदि शांत एवं दृढ़ आस्थावान की है तो वह शिव आत्मा के कल्याणकारी अनुशासन को ही इष्ट लक्ष्य मानती है। हर नारी को पहले बाल्यकाल में शैलपुत्री अर्थात शिवत्व के प्रति समर्पित भाव से विकसित होना चाहिए। बुद्धि को भी अपनी कुशलता दिखाने की अपेक्षा केवल कल्याणकारी उद्देश्यों के लिए प्रतिबद्ध होना चाहिए। इस मूल आस्था को दृढ़ किया जाए तो नर नारी सभी की शक्ति शिवोन्मुख कल्याणकारी हो जाएगी। शैलपुत्री की साधना से ऐसी ही दृढ़ आस्था विकसित होनी चाहिए। आप सभी को चैत्र नवरात्रि के प्रथम दिवस Maa Shailputri की हार्दिक शुभकामनाएं। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।